प्राकृतिक वनस्पति। प्राकृतिक वनस्पति या अक्षत वनस्पति से तात्पर्य किसी मानवीय सहायता या बहुत लंबे से किसी परिवर्तन के बिना प्राकृतिक रूप से उगे और विकसित पादप समुदाय से है। कृषिकृत वनस्पति को प्राकृतिक वनस्पति नहीं कहा जा सकता है। वह प्राकृतिक वनस्पति जो मूल रूप से भारतीय है, उसे देशज वनस्पति कहते हैं। भारत से बाहर से लाई गई वनस्पति को विदेशज वनस्पति कहते हैं। वनस्पति जगत किसी विशेष क्षेत्र या अवधि में उगने वाले सभी पादप हैं। प्राणी जगत किसी विशेष क्षेत्र या अवधि के सभी जानवर हैं। विभिन्न क्षेत्रों के वनस्पति जगत और प्राणी जगत में विविधता निम्नलिखित कारकों के कारण होती है। उच्चावच भूमि वनस्पति का प्रकार प्रभावित करती है। पर्वत, पठार, रेगिस्तान और मैदानों में अलग-अलग प्रकार की वनस्पति होती है। फसलें, फल और सब्जियां उपजाऊ भूमि पर उगती हैं। घास के मैदान और जंगल या वन ऊबड़-खाबड़ तथा असमतल भूभाग में विकसित होते हैं और वन्य प्राणियों को आश्रय देते हैं। मृदा विभिन्न प्रकार की मृदा विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के लिए उपयुक्त होती है। रेगिस्तान की बलुई मृदा कैक्टस के विकास के लिए उपयुक्त है। दलदली नदियों के डेल्टा की मृदा मैंग्रोव वनों के विकास के अनुकूल होती है। पर्वतों की ढलानों पर शंकुधारी वृक्ष उगते हैं। जलवायु वर्षा, ऊंचाई और आर्द्रता के साथ तापमान का वनस्पति पर प्रभाव पड़ता है। तापमान में गिरावट और ऊंचाई में वृद्धि से वनस्पति की प्रकृति उष्णकटिबंधीय से उपोष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण और फिर अल्पाइन में परिवर्तित होती है। सौर प्रकाश की अवधि प्राप्त होने वाले सूर्य के प्रकाश की अवधि और मात्रा होती है। अधिक प्रकाश प्राप्त करने वाले क्षेत्रों में पौधे तेजी से बढ़ते हैं। वर्षण भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में सघन वन होते हैं, जबकि कम वर्षा वाले क्षेत्रों में न्यून वनस्पति होती है।